ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको एकादशी का उपाय बता रहा हूँ। एकादशी की शाम आपको एक चीज़ ज़रूर खा लेनी है, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। एकादशी का दिन बहुत बड़ा दिन होता है। जिनको भी पुत्र की कामना है या शरीर में कोई रोग है, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है तो शाम के समय ये उपाय आपको ज़रूर करने हैं। जो उपाय मैं आपको बताने वाला हूँ, साथ ही एक चीज़ आपको खा लेनी है। एकादशी के दिन जो व्यक्ति दीपदान करते हैं, उनके कुल में दीपक आता है, यानी पुत्र को कुल का दीपक कहा जाता है, उनके पुत्र प्राप्ति होती है, धन प्राप्ति होती है और साथ ही सारे दोष दूर हो जाते हैं। जो व्यक्ति एकादशी के दिन पितरों की पूजा करते हैं, पितरों के नाम से दान करते हैं, पितरों के नाम से दीपदान करते हैं, उनके ऊपर से पितृदोष दूर हो जाता है, उन्हें पुत्र धन प्राप्ति के योग बन जाते हैं और पितर भी प्रसन्न होकर के आशीर्वाद देते हैं। कहते हैं कि भाई हमारे कुल में ऐसा वंशज है जो हमें याद करता है। एकादशी की शाम को तुलसी माता के सामने दीपक जला करके तुलसी माता की परिक्रमा करनी चाहिए, इससे माता तुलसी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। एकादशी के दिन शाम के समय पीपल और बट वृक्ष के नीचे दीपक जला के कच्चा सूत सात बार लपेटना चाहिए। जो भी आप इच्छा बोलोगे वह मनोकामना पूरी हो जाएगी। एकादशी के समय जो व्यक्ति इन उपायों को करते हैं, उनके जीवन में आ रहे सारे दुख दूर हो जाते हैं। दोस्तों, एकादशी के दिन दो केले के फल और दो तुलसी पत्र भगवान के सामने रख दीजिए शाम के समय। नीचे गिरे हुए तुलसी के पत्ते आपको उठा लेने हैं। भगवान से प्रार्थना करेंगे कि प्रभु आप हमारे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करिए और फिर आपको वो तुलसी के पत्ते और केले का फल शाम के समय खा लेना है। तुलसी के पत्ते खाने से शरीर निरोगी रहता है और जीवन में आ रहे सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। वही फल खाने से फल की प्राप्ति होती है, पुत्र की प्राप्ति होती है, आशीर्वाद सदा ही बना रहता है। और इस दिन जो व्यक्ति मटके के मटके का जो लोटा आता है, छोटा कुल्हड़ आता है, उसमें दूध भर के भगवान शिव का अभिषेक करते हैं और उसमें पानी भर के तुलसी डल डाल के भगवान के सामने रख देते हैं और उस तुलसी डल युक्त पानी को पीते हैं, घर में छिड़कते हैं, उन्हें जीवन में कभी कोई कष्ट नहीं होता। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।